हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम पार्ट फोर लेकर आए हैं। इससे पहले हमने पार्ट थ्री तक ऑलरेडी ख़त्म कर दिया है। जो बुक दिख रही है ये आपका क्रोनिकल का ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। तो आज यहाँ पर हम पूरा कंप्लीट ही कर देंगे। यहाँ पर आज हम आपके लिए 150 क्वेश्चन लाए हैं। तो 150 क्वेश्चन में आज आपका टारगेट है 100 क्वेश्चन, ठीक। अगर आप 100 क्वेश्चन के करीब करते हैं तो लगभग आपकी तैयारी सही है। तो आज यहाँ पर 150 क्वेश्चन होंगे और 100 क्वेश्चन आपका टारगेट है। तो चलते हैं, पिछले वीडियो में जो पार्ट थ्री डाले थे उसके रैंकर को दिखा देते हैं, किन लोगों की कौन सी रैंक आई है। तो चलते हैं, हम रैंक दिखाते हैं। तो ये हैं पार्ट थ्री वीडियो के रैंकर। पहले रैंक पे हैं वीरेंद्र यादव, इनका 83 क्वेश्चन सही हुआ है 100 क्वेश्चन में, तो इनका रैंक काफ़ी अच्छा है, इनका रैंक वन है, ठीक है। तो इन्होंने इनकी आपका करंट अफेयर अच्छी है, ठीक है। तो आप इनका पूर्णिमा त्रिपाठी, पूर्णिमा त्रिपाठी ये डेली क्लास करती हैं, इनका रैंक है 73, ठीक है। ये मतलब वो 73 क्वेश्चन सही किए हैं, इनका रैंक है टू, दूसरे नंबर पे आई हैं। और प्रियंका शर्मा, इन्होंने 69 क्वेश्चन सही किया है, रैंक है थ्री। रैंक फोर पर हैं आपके शिवानी तिवारी, याद रखिए वो शिवानी तिवारी हैं रैंक फोर पे, ठीक है। और सुधांशु अवस्थी हैं रैंक फाइव पे, जो 67 क्वेश्चन सही किए हैं। और आपका नेहा अग्रवाल, नेहा अग्रवाल रैंक सिक्स है, इन्होंने पच, पच, पचपन क्वेश्चन सही किया है, फिफ्टी फाइव क्वेश्चन इन्होंने सही किया है। चंद्रशेखर, इन, इन्होंने फोर्टी नाइन क्वेश्चन सही किया है और इनकी रैंक है फोर सेवन, ठीक है। और ये, ये फोर्टी फाइव क्वेश्चन सही किए हैं इनका सिद्धि अतुल, ठीक है, सिद्धि अतुल इनकी रैंक है एट, ठीक। इतने लोग, लोगों ने रिप्लाई दिया है अपने आंसर का, कितना लोग, तो सभी लोग जितने भी लोग हैं सभी अच्छा किए हैं। कम से कम आपने रिप्लाई दिया है, कम से कम आपने ध्यान से सभी क्वेश्चन को देखा, सभी लोग देखे हैं, किसी कारणवश कुछ लोग नहीं कर पाए होंगे, तो प्लीज़ आप सभी किया करिए। चलिए हम अपने क्वेश्चन आंसर पर चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन कहा क्या रहा है, किस देश की संसद ने पेटेरी ओप्पो को देश का नया प्रधानमंत्री चुना है? तो किस देश की संसद ने चुना है तो बताइए। हम थोड़ा सा समय भी देंगे आपको, ठीक है। डेढ़ सौ क्वेश्चन है आज, थोड़ा सा समय ज़्यादा लगेगा। तो फिनलैंड के, याद रखिएगा फिनलैंड के। दूसरा क्वेश्चन है, किस लेखक को जर्मन बुक ट्रेंड का 2023 के लिए शांति पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है?
मतलब किस लेखक को की गई है? तो ये सलमान रुश्दी, याद रखिएगा सलमान रुश्दी को दिए जाने की घोषणा की गई है। किस देश ने हाल ही में संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन यूएनडब्ल्यूटीओ ने सहयोग को मजबूत करने और हित के सामान्य क्षेत्रों की पहचान करने के लिए एक साझेदारी समझौता किया है? तो किसने किया है? तो किसने किया है? भारत ने किया है। याद रखिएगा भारत ने किया है। किस राज्य सरकार ने नशीली दवाओं के खतरों पर नकेल कसने के लिए ऑपरेशन कवच शुरू किया है? ऑपरेशन कवच किसने शुरू किया है? तो अभी तक पंजाब का ही प्रॉब्लम थी, ये हरियाणा का भी प्रॉब्लम हो गया। याद रखिएगा ऑपरेशन कवच किसने? हरियाणा ने शुरू किया है। पांचवा देखिए क्या कह रहा है, भारत ने किस देश को स्वदेश निर्मित सर्विस मिसाइल कॉर्वेट आईएनएस किरपाण उपहार में दिया है? तो किस देश को दिया है? फाइव का बताइए। तो ये वियतनाम, ठीक है, तो वियतनाम को दिया है। सिक्स नंबर का देखिए, किस संस्था ने गूगल और एप्पल को वित्तीय लेन देन के लिए मोबाइल उपकरणों को सुरक्षित करने के लिए प्रेरित किया? छठा का बताइए। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने, याद रखिएगा भारतीय रिजर्व बैंक ने किया। किस संस्थान ने हाल ही में ऑनलाइन ब्रांड प्लेटफॉर्म प्रदाताओं ओबीपीपी द्वारा उत्पाद पेशकश पर दिशा निर्देश जारी किए? तो सातवां बताइए किस देश ने? तो सातवां भारतीय प्रतिभूत और विनियमन बोर्ड, याद रखिएगा भारतीय प्रतिभूत और विनियमन विनियमन बोर्ड सेबी इसको आप कहते हैं। किस राज्य ने 2022-23 के दौरान उच्चतम पवन क्षमता वृद्धि दर्ज की है? तो किस राज्य ने दर्ज की है? तो किसने? गुजरात ने दर्ज की है। याद रखिएगा गुजरात ने दर्ज की है। हाल ही में किसकी पुस्तक को एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार प्रदान किया गया है? किसकी पुस्तक को? तो रामचंद्र गुहा को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार रामचंद्र गुहा की पुस्तक को प्रदान किया गया है। किस देश ने 15 जून 2023 को एक साथ 41 सैटेलाइट को स्पेस में लॉन्च किया? तो बताइए किस देश ने लॉन्च किया? ब्रिटेन ने। तो ब्रिटेन ने लॉन्च किया, ठीक है, याद रखिएगा ब्रिटेन ने लॉन्च किया, 41 सैटेलाइट को स्पेस में लॉन्च किया। इलेवेंथ नंबर का, विश्व स्क्वैश चैंपियनशिप मिस्र ने किस देश को हराकर जीता? विश्व स्क्वैश चैंपियनशिप मिस्र ने किस देश को हराकर जीता?
चीन को हराकर जीता। याद रखिएगा, चीन को हराकर जीता। किसने जीता? मिस्र ने जीता। विश्व स्क्वैश चैंपियन, यही पूछेगा, विश्व स्क्वैश चैंपियन किसने जीता? तो मिस्र ने जीता। धरती माता की पूजा करने के लिए राजा उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? राजा उत्सव बताइए किस राज्य में मनाया जाता है? तो राजा उत्सव धरती माता, तो धरती मतलब जैसे वहाँ पे कौन थे? बिरसा मुंडा, उनको धरती बाबा भी कहा जाता था, तो वो झारखंड से रिलेटेड है, तो यही धरती माता भी ऐसे याद रख लीजिए, झारखंड। आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति ने अपनी जून 2023 की द्विमासिक बैठक में किस स्तर पर रेपो दर तय की? थर्टीन का बताइए, तो किस स्तर पर रेपो दर तय की? Seven point two four percent पर। किस पर? सेवन पॉइंट आपका टू फोर परसेंट पर। पहला जनजातीय खेल महोत्सव 9 से 12 जून तक किस राज्य में आयोजित किया गया? पहला जनजातीय खेल महोत्सव झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा या राजस्थान? फोर्टीन का तो कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। ठीक, मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया। पंद्रह का देखिए, विश्व बैंक ने किस देश में तीन सौ अट्ठावन मिलियन अमेरिकी डॉलर के वित्त पोषण समझौते के साथ दक्षिण एशिया में अपनी पहली समर्पित सड़क सुरक्षा परियोजना शुरू की? पंद्रह तो भूटान ने, याद रखिएगा भूटान ने। किस केंद्रीय मंत्रालय ने दुग्ध संकलन साथी मोबाइल, याद रखिएगा दूध दुग्ध संकलन साथी मोबाइल ऐप का अनावरण किया? तो भारी उद्योग मंत्रालय ने, याद रखिएगा भारी उद्योग मंत्रालय ने। सत्रह का देखिए, किस राज्य सरकार ने पद्म पुरस्कार विजेताओं को दस हजार रुपये मासिक पेंशन देने की घोषणा की? किस राज्य, जो पद्म पुरस्कार विजेताएं हैं उनको दस हजार रुपये मासिक दिया जाएगा, तो ये हरियाणा ने किया, याद रखिएगा हरियाणा ने किया। रक्तदान दिवस वर्ल्ड ब्लड डोनर डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? बताइए किस दिन मनाया जाता है? किस दिन मनाया जाता है? अट्ठारह को बताइए। तो ये चौदह जून को मनाया जाता है। हाल ही में किस राज्य में रिजर्व बैंक का उप कार्यालय खुला है? आज ये मैं आपको इसकी पीडीएफ भी पूरी प्रोवाइड कर दूंगा। जब से मैं पढ़ा रहा हूँ इस चार पार्ट, चार ही पार्ट पढ़ाऊंगा, मार्च तक आपका काफ़ी है। तो ये आपका दिसंबर से मार्च तक जितनी भी क्वेश्चन है सबका पीडीएफ आज टेलीग्राम पे दे दूंगा, वहाँ पर जाके डाउनलोड कर लीजिएगा खुद के लिए पढ़ने के लिए, ठीक है। मैंने जैसे प्रॉमिस किया था कि लास्ट के में आपको दे दिया जाएगा ये पीडीएफ। तो 19 का बताइए, 19 का क्या होगा? हाल ही में किस राज्य में रिजर्व बैंक का उप कार्यालय खुला? तो ये नागालैंड में, याद रखिएगा नागालैंड में खुला। ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम डब्ल्यूटीसी फाइनल 2023 में किस देश को हराकर पहली बार टेस्ट चैंपियनशिप का खिताब, टेस्ट चैंपियनशिप जीत लिया? तो भारत, याद रखिएगा भारत को हराकर, ठीक है। तो भारत को हराकर डब्ल्यूटीसी फाइनल 2023 में किस देश को हराकर विश्व टेस्ट चैंपियनशिप जीत लिया? तो ऑस्ट्रेलिया ने भारत को भी टेस्ट में भी हरा दिया और वनडे में भी हरा दिया। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने हाल ही में जिला सुशासन सूचकांक जारी किया? तो किसने जारी किया? तो अरुणाचल प्रदेश ने जारी किया, याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश ने जारी किया। स्कूली शिक्षा में हालिया प्रगति पर राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? 22 का बताइए कहाँ किया गया? तो ये पंजाब में किया गया, याद रखिएगा पंजाब में किया गया। 23 नंबर का देखिए, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस राज्य में अनसुईया उइके के नेतृत्व में शांति समिति का गठन किया? 23, तो मणिपुर, याद रखिएगा मणिपुर, ठीक है, मणिपुर में। किस राज्य में अनसुईया उइके के नेतृत्व में शांति समिति का? मणिपुर में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 जून 2023 को कहां पर प्रथम राष्ट्रीय प्रशिक्षण सम्मेलन का उद्घाटन किया? ये नई दिल्ली में, याद रखिएगा नई दिल्ली में किया। पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक के अनुसार किस राज्य ने बड़े राज्यों में शीर्ष रैंकिंग प्राप्त की? 25वां बताइए, खाद्य सुरक्षा सूचकांक में, तो ये केरला ने प्राप्त की, याद रखिएगा केरला ने प्रदान की। इसरो ने किस देश के साथ अंतरिक्ष यान मिशन संचालन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी की? किस देश के साथ अंतरिक्ष, ठीक है, 26, तो रूस के साथ, याद रखिएगा रूस के साथ। किस राज्य सरकार ने नंद बाबा दुग्ध मिशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना शुरू की? तो उत्तर प्रदेश, अपने उत्तर प्रदेश ने नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना शुरू की। भारत ने 5 जून 2023 को चेन्नई से किस देश के लिए देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज जहाज लॉन्च किया?
तो श्रीलंका के लिए, याद रखिएगा श्रीलंका के लिए। किस केंद्रीय मंत्रालय ने गोबर धन के लिए एकीकृत पंजीकरण पोर्टल लॉन्च किया? तो बताइए किस केंद्रीय मंत्रालय ने? तो गोबर धन के लिए जल शक्ति मंत्रालय, याद रखिएगा जल शक्ति मंत्रालय, ठीक है। तीसवां देखिए, हाल ही में किस राज्य ने डोर टू डोर कचरा संग्रह और पृथक्करण के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए विशेष अभियान शुरू किया? तो डोर टू डोर कचरा संग्रह करने के लिए हरियाणा ने, याद रखिएगा हरियाणा ने शुरू किया। किस राज्य ने एमएसएमई के लिए पंद्रह दिवसीय मेगा पंजीकरण अभियान शुरू किया? तो थर्टी वन का बताइए। तो ये उत्तर प्रदेश ने, अपने उत्तर प्रदेश ने एमएसबी के एमएसएमई के लिए पंद्रह दिवसीय मेगा पंजीकरण अभियान शुरू किया। कौन, किसने शुरू किया, किस राज्य ने? उत्तर प्रदेश ने। बत्तीस का, किस देश ने भारतीय क्षेत्र के माध्यम से बांग्लादेश को जल विद्युत निर्यात करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? थर्टी टू, तो ये नेपाल ने, याद रखिएगा नेपाल ने शुरू किया। किस देश ने सरकार की उधार सीमा बढ़ाने के लिए ऋण सीमा सौदे को मंजूरी दी? तो बताइए किस देश ने? तो ये अमेरिका ने, याद रखिएगा अमेरिका ने। किस देश ने हेलीकॉप्टरों के लिए एशिया के पहले प्रदर्शन आधारित नेविगेशन पर का प्रदर्शन किया? तो ये आपका भारत ने किया, याद रखिएगा भारत ने किया। पैंतीस का, ब्रिक्स देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक एक से दो जून 2023 को कहाँ आयोजित की गई? तो केप टाउन में आयोजित की गई। कहाँ पर? केप टाउन में आयोजित की गई। एडगर रिकेविंस को किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया? एडगर रिकेविक्स, बताइए एडगर रिकेविक्स को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया? लताविया, याद रखिएगा लताविया। किस राज्य सरकार ने नमो शेतकारी महासम्मान योजना, याद रखिएगा नमो शेतकारी महासम्मान योजना आरंभ की है? थर्टी सेवन, तो ये महाराष्ट्र ने, याद रखिएगा महाराष्ट्र ने आरंभ की। किस देश ने सेनझोउ सोलह, याद रखिएगा सेनझोउ सिक्सटीन मिशन लॉन्च किया है?
तो ये किसने लॉन्च किया है? चीन ने लॉन्च किया है, याद रखिएगा। चीन। थोड़ा सा मैं समय देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा सोचने का समय मिल जाए। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जितना भी सही होगा आप करिएगा। नेक्स्ट जो आएगा आपका वो ये करंट अफेयर का वीडियो, उसमें सभी लोग का आपका वो रैंक दे दिया जाएगा, ठीक है। और ऐसे ही रैंक मतलब रैंक में हम वो भी टेस्ट लेते हैं हिंदी का, हिंदी का साठ क्वेश्चन का टेस्ट लिया जाता है, उसमें भी आपकी रैंक डिसाइड होती है कौन कितना रैंक पाया, ठीक। इससे आप थोड़ा सा मतलब जब मैं टेस्ट लूँगा तो थोड़ा सा आप मतलब पूरा माइंड उसमें लगा देंगे, दिमाग पूरा लगा देंगे, क्योंकि एक प्रेशर रहता है कि रैंक का। यहाँ अगर प्रेशर झेल लेंगे तो वहाँ पर जल्दी प्रेशर आप मतलब प्रेशर में नहीं आएंगे। तो यहाँ प्रेशर झेल लीजिए, वहाँ प्रेशर में नहीं आएंगे। सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को अपनाने वाला देश का पहला नगर निगम कौन बन गया है? थर्टी नाइन का बताइए। तो ये कौन बन गया है? पटना नगर निगम, ठीक है, पटना नगर निगम बन गया है। केंद्रीय रक्षा और पर्यटन मंत्रालय द्वारा 25 से 27 मई 2023 तक आयोजित जी ट्वेंटी भ्रष्टाचार विरोधी कार्य समूह की दूसरी बैठक हाल ही में कहाँ संपन्न हुई? कहाँ संपन्न हुई? तो ऋषिकेश टिहरी में, याद रखिएगा ऋषिकेश टिहरी में। केंद्रीय मंत्रालय ने ओशन रिंग ऑफ योगा तो विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया। तो कौन सा वह केंद्रीय मंत्रालय था? ओशन रिंग ऑफ योगा किया, ठीक है। तो ये कौन किया? आयुष मंत्रालय ने, याद रखिएगा आयुष मंत्रालय ने किया। भूमि के टुकड़े को जोतते हुए एक व्यक्ति को चित्रित करने वाली मेसोलिथिक काल की रॉक पेंटिंग किस राज्य में पाई गई? तो ये कहाँ पाई गई? आंध्र प्रदेश में पाई गई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, हिस्ट्री में आपके आ सकता है। किस देश ने vacant property refurbishment grant scheme योजना की घोषणा की? बताइए किसने घोषणा की? तो ये आयरलैंड, आयरलैंड ने घोषणा की। किसने? आयरलैंड ने। किस केंद्रीय मंत्रालय ने युवा पेशेवरों के लिए दक्षता, ठीक है, दक्षता फॉर यंग प्रोफेशनल्स लॉन्च किया? फोर्टी फोर। तो कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय, कौन? कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय ने। नेक्स्ट चलते हैं।
हु, हु, हुटोटो स्वदेशी समूह किस देश से संबंधित है? हुटोटो तो ये किस देश से संबंधित है आपका? तो किस देश से? कोलंबिया से संबंधित है, याद रखिएगा कोलंबिया से। एडीबी ने किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में उस उपोष्णकटिबंधीय बागवानी, सिंचाई और मूल्यवर्धन, जैसे हल्का दिख रहा होगा तो मैं पूरा पढ़ता हूँ, मूल्यवर्धन परियोजना को लागू करने के लिए भारत के साथ एक ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो बताइए किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने? अरुणाचल प्रदेश, बिहार, हिमाचल प्रदेश या दिल्ली? तो किसने किया? हिमाचल प्रदेश ने। याद रखिएगा उपोष्ण बागवानी, ऐसे ही समझ जाइए जहाँ होगा तो उपोष्ण बागवानी। किस केंद्रीय मंत्रालय ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मीडिया सम्मान की घोषणा की? तो किस केंद्रीय मंत्रालय ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मीडिया सम्मान की घोषणा की? 47 का तो सूचना और प्रसारण मंत्रालय। सागर समृद्धि किस केंद्रीय मंत्रालय की पहल है? 48 तो ये बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय की पहल है। किसकी? बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय की पहल है। फुकोट करनाली जल विद्युत परियोजना के विकास के लिए किस देश ने भारत के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो इस किसने किए? नेपाल ने किया। तो फुकोट करनाली याद रखिएगा, पूछ सकता है फुकोट करनाली जल विद्युत किस मतलब देश से संबंधित है? तो ये नेपाल, ठीक है, नेपाल से संबंधित है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 50 देखिए, हाल ही में किस देश में एक जलमग्न मिट्टी का ज्वालामुखी सबमरीन मड वोल्केनो देखा गया? तो ये कहाँ देखा गया? जलमग्न मिट्टी का ज्वालामुखी, तो ये नॉर्वे में देखा गया। कहाँ पे? नॉर्वे में देखा गया, ठीक है। तो इसका उत्तर माला ये था। आज अब ये पीडीएफ पूरा आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट 50 क्वेश्चन, ठीक है। आज 150 क्वेश्चन है, पूरा मैराथन ही समझिए, ठीक है। कि आप सबका मैरा वो आया था कमेंट कि सर मैराथन कटवा दीजिए, तो ये 150 क्वेश्चन मैराथन ही है, पूरा देखिए, लगभग 1 से 1.5 घंटे में ख़त्म हो जाएगा आपका। अटल भूजल योजना की राष्ट्रीय स्तर पर संचालन समिति की चौथी बैठक 26 मई 2023 को कहाँ आयोजित की गई? बताइए कहाँ पर आयोजित की गई?
ये कहाँ पे आयोजित की गई? नई दिल्ली में। याद रखिएगा, नई दिल्ली में। यस वैद्यनाथन को हाल ही में किस उच्च न्यायालय के कार्य कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? तो मद्रास उच्च न्यायालय। याद रखिएगा, मद्रास उच्च न्यायालय। जी ट्वेंटी के disaster risk reduction working group D R W D R R W G, ठीक है, की दूसरी बैठक 25 मई 2023 को कहाँ संपन्न हुई? कहाँ पर संपन्न हुई? तो कहाँ पर संपन्न हुई? मुंबई में संपन्न हुई। याद रखिएगा, मुंबई में संपन्न हुई। चौथा देखते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सभी जेलों में कॉल ब्लॉकिंग प्रणाली के लिए टावर लगाने की स्वीकृति दी? मतलब सभी जेलों में कॉल ब्लॉकिंग प्रणाली के लिए टावर लगाने की स्वीकृति दी, वह कौन सा आपका ये राज्य है? तो ये जम्मू कश्मीर है। याद रखिएगा, जेलों के बाहर मतलब उसके आसपास कॉल ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है, ब्लॉक। तो ये जम्मू कश्मीर। रसायन और पेट्रो रसायन, हरित प्रौद्योगिकी और डिजिटलकरण के माध्यम से सतत बदलाव पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हाल ही में कहाँ किया गया? तो कहाँ पे किया गया? नई दिल्ली में किया गया। याद रखिएगा, नई दिल्ली में किया गया। छठवां, हाल ही में किस क्रिकेटर को त्रिपुरा पर्यटन के लिए ब्रांड एम्बेसडर नामित किया गया है? त्रिपुरा पर्यटन के लिए तो ये किसको नामित किया गया है? तो सौरव गांगुली। सौरव गांगुली बंगाल के भी ब्रांड एम्बेसडर हैं और यहाँ पर आपके त्रिपुरा के भी ब्रांड एम्बेसडर हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान Grand Canyon of the Order of Logohu से सम्मानित किया गया? तो वो क्या है, किस देश का है? तो ये पपुआ न्यू गिनी का है। याद रखिएगा, पपुआ न्यू गिनी का। नेक्स्ट चलते हैं। आठवां करा है, नवीनतम एटीपी रैंकिंग में नोवाक जोकोविच को पीछे कर विश्व के नंबर वन टेनिस खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो कार्लोस अल्कराज। याद रखिए, कार्लोस अल्कराज बन गए हैं विश्व के नंबर एक टेनिस खिलाड़ी। चीनी उत्पादन में महाराष्ट्र को पीछे छोड़कर प्रथम स्थान कौन सा राज्य आ गया है? इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
तो अपना उत्तर प्रदेश, गन्ना और चीनी में दोनों उत्तर प्रदेश पहले स्थान पे आ गया है। सुशासन विनियमों को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? सुशासन विनियमों को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो ये महाराष्ट्र है, याद रखिएगा महाराष्ट्र है। चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में किस देश ने अपना पहला स्थान प्राप्त किया? तो हरियाणा ने प्राप्त किया, हरियाणा ने पहला स्थान प्राप्त किया। डेनमार्क के होलगर रून रून को हराकर इटली ओपन टेनिस में पुरुष सिंगल का खिताब किसने जीता? तो किसने जीता? डेनिल मेदवेदेव ने जीता। ठीक है, डेनिल दन मेदवेदेव ने जीता। बारह का। तेरह, भारत ने किस देश में चक्रवात मोचा से प्रभावित लोगों को मानवीय सहायता प्रदान करने के लिए ऑपरेशन करुणा शुरू किया? तो बताइए ऑपरेशन करुणा किसने शुरू किया? तो म्यांमार ने। याद रखिएगा ऑपरेशन करुणा म्यांमार ने। ठीक है, चक्रवात मोचा, ठीक है, भारत ने किस देश में चक्रवात मोचा से प्रभावित मानवीय सहायता के लिए ऑपरेशन करुणा? तो म्यांमार। किस राज्य ने 17 मई 2023 को बेरोजगार युवाओं के लिए मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना को मंजूरी दी? तो ये मध्य प्रदेश, याद रखिएगा मध्य प्रदेश ने। सर्वाधिक मोबाइल डेटा स्पीड के मामले में विश्व में शीर्ष पर कौन सा देश है? तो मतलब स्पीड के मामले में कौन है? कतर है, याद रखिएगा कतर है। ठीक है, चाइना और कोरिया मत लगाइएगा, कतर लगाइएगा। हाल ही में देश के नए कानून मंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सिक्सटीन का, तो अर्जुन राम मेघवाल को। सत्रह नंबर का, सौ डेज सौ पेज अभियान किस संस्था ने शुरू की करने की घोषणा की है? सौ डेज सौ पेज मतलब सौ पे पेज होता है, पे पे किया जाता है ना, पैसा नहीं पे किया, वो किस संस्थान ने शुरू करने की घोषणा की है? तो ये आरबीआई ने, आरबीआई ने। टाटा समूह के चेयरमैन एन चंद्रशेखर को हाल ही में किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier Chevalier the Legion of Honour से ऑनर प्रदान किया गया है? तो किस देश?
तो ये फ्रांस का प्राप्त किया, फ्रांस ने प्रदान किया। हाल ही में भारत, हाल ही में वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एयर मार्शल आशुतोष दीक्षित को। याद रखिएगा, एयर मार्शल आशुतोष आपका दीक्षित को नियुक्त किया गया है। किसको? आशुतोष दीक्षित को। बीसवां, हरियाणा ने तेरहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 में किसे हराकर जीता? हरियाणा ने। बीसवां तो झारखंड, याद रखिएगा झारखंड को हराकर जीता। इक्कीस नंबर का देखते हैं, भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास समुद्री शक्ति का चौथा संस्करण 14 मई 2023 से शुरू हुआ? तो समुद्री शक्ति किसके किसके बीच हुआ? तो ये श्रीलंका, ठीक है, भारत और श्रीलंका के बीच। वित्त वर्ष 2022-23 में अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात यूएई के बाद भारत का तीसरा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश बन गया है। तो 22 का बताइए कौन बन गया है? तो ये कौन बन गया है? नीदरलैंड। याद रखिएगा नीदरलैंड बन गया है। अब कल के बाद आपका ये आज मतलब आज तो ये ख़त्म ही हो जाएगा, इसके बाद फिर हम घटना सार जो आपका शुरू था चल रहा था सीरियल वही हम करेंगे। ये तो मैं आपको बीच में इसलिए लाया कि थोड़ा सा आपको पता चल जाए कहाँ मेरा वीक है कहाँ स्ट्रॉन्ग है। अब जब मेरे साथ घटना सार पढ़ेंगे फिर दोबारा इसे शुरू करूँगा तो आप थोड़ा सा मतलब देखेंगे हाँ ये क्वेश्चन मैं वहाँ पर नहीं बता पाया था, ये क्वेश्चन हमको बताना चाहिए, ये देखिए ये क्वेश्चन, तो वही सब क्वेश्चन घटना सार में हम डिटेल में करेंगे। एविएशन एनालिटिक्स फर्म सी सीरियम द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार किस हवाई अड्डे को विश्व का सबसे समयनिष्ठ हवाई अड्डे के रूप में मान्यता दी गई है? तो ये हैदराबाद का, याद रखिएगा हैदराबाद का सबसे समयनिष्ठ हवाई अड्डे के रूप में मान्यता प्राप्त किया है हैदराबाद का हवाई अड्डा। लिंडा याकरिनो हाल ही में किस सोशल मीडिया की नई सीईओ नियुक्त हुई हैं? लिंडा याकरिनो, तो ये बताइए किसकी? तो ट्विटर की, जिसको अब यक्स के नाम से जाना जाता है, इसकी सीईओ नियुक्त हुई है। किस संस्था ने हाल ही में रेस टू नेट जीरो शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है? तो किस संस्था ने? अनस्कैप, याद रखिएगा अनस्कैप नाम से, ठीक है, किससे? अनस्कैप किस संस्था ने जारी की है? Unscap race to zero, race to net zero शीर्षक। पच्चीस और छब्बीस देखते हैं।
किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने जगन्नाकू चेबुदम कार्यक्रम का शुभारंभ किया? ट्वेंटी सिक्स बताइए। आंध्र प्रदेश, याद रखिएगा आंध्र प्रदेश ने। किस देश के साथ भारत का सैन्य अभ्यास अजेया वॉरियर का सत्तवां संस्करण 27 अप्रैल से 11 मई 2023 को आयोजित किया गया? अजेया किस मतलब किस देश के साथ यह सैन्य अभ्यास था? तो ये यूनाइटेड किंगडम, याद रखिएगा यूके के साथ था। भारत में सबसे बड़ी NBFC power finance corporation limited की पहली महिला अध्यक्ष प्रबंध निदेशक किसके नियुक्त किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। किसको, किसे नियुक्त किया गया? ये परमिंदर चोपड़ा को, ठीक है, परमिंदर चोपड़ा को। हाल ही में कौन सा देश अरब लीग में 11 वर्ष बाद शामिल हुआ? तो कौन सा देश अरब लीग में 11 वर्ष बाद शामिल हुआ? तो सीरिया, याद रखिएगा सीरिया शामिल हुआ अरब वर्ष, अरब लीग में ग्यारह वर्ष बाद। किस देश ने डचेन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी से पीड़ित मरीजों के लिए वित्तीय सहायता प्रदान, सहायता की घोषणा की? वो किस राज्य ने डचन, याद रखिएगा देश ने राज्य, किस राज्य ने डचन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी से पीड़ित मरीजों के लिए वित्तीय सहायता की घोषणा की? बताइए कौन सा वह राज्य? तो यह उड़ीसा है, याद रखिएगा उड़ीसा। वार टाइम कवरेज के लिए किसे 2023 के पुलित्जर अवार्ड से सम्मानित किया गया? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पुलित्जर अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया? वार टाइम कवरेज के लिए, मतलब जो वार के समय कवर किया जाता है न्यूज, उसके लिए पुलित्जर मिला है। किसको मिला है? एसोसिएटेड प्रेस, याद रखिए एसोसिएटेड प्रेस को मिला है। हाल ही में किस भारतीय ने ट्रिपल जंप में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? किस भारतीय ने ट्रिपल जंप में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? तो प्रवीण चित्रवेल ने, याद रखिएगा प्रवीण चित्रवेल ने। कर्नाटक उच्च न्यायालय के पूर्व जज पी कृष्णा भट्ट को हाल ही में किसका प्रशासक नियुक्त किया गया है? तो भारतीय बास्केटबॉल महासंघ का प्रशासक नियुक्त किया गया है। किसका? भारतीय बास्केटबॉल महासंघ का प्रशासक नियुक्त किया गया है। शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के आठ सदस्य देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक 4 से 5 मई 2023 को कहाँ आयोजित की गई? तो कहाँ पर आयोजित की गई? गोवा में आयोजित की गई। कहाँ पर? गोवा में आयोजित की गई।
अंतर्राष्ट्रीय संगठन रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, याद रखिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर द्वारा जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत 180 देशों की सूची में किस स्थान पर है? बताइए, भारत 180 देशों की सूची में किस स्थान पर है? तो एक सौ इकसठवें स्थान पर। कितने? एक सौ इकसठ। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ये ऐसे क्वेश्चन बार बार पेपर में आते हैं। किस, कौन सा रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर द्वारा, कौन सा? प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023, याद रखिएगा प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023। क्यों इनकी मतलब ये एक सौ इकसठवें स्थान पर रहेंगे है, इनका मतलब ये वही है कि ये दिन भी बैठकर यहाँ हिंदू एक बैठा देते हैं, इधर मुस्लिम एक बैठा देते हैं, इन दोनों को दिन लड़ाते हैं, ठीक है। और ये दोनों जो एंकर यहाँ बैठे रहते हैं वो हंसते रहते हैं, तो ये दोनों लड़ते रहते हैं, तो क्यों होगा? इसीलिए तो पीछे है। मैं मैं ये नहीं कर रहा हूँ कोई पार्टी, ये ये खरा, ये मतलब ये खुद ही अपना आप हाल ये बना लिए हैं, ऐसे ही एक सौ इकसठ रैंक पे हैं। ये देखिए वन सिक्सटी वन रैंक पर हैं, इनको कुछ और दिखाना चाहिए। हाल ही में किस देश में संविधान संशोधन के लिए जनमत संग्रह करवाया गया? बताइए, हाल ही में किस देश में संविधान संशोधन के लिए जनमत संग्रह करवाया गया? थर्टी सिक्स, तो ये उज्बेकिस्तान, याद रखिएगा उज्बेकिस्तान। गुजरात और महाराष्ट्र ने अपना सिक्सटी थ्रीवां स्थापना दिवस कब मनाया? तो बताइए कब मनाया? एक मई को मनाया, याद रखिएगा एक मई को मनाया। केपलर के आंकड़ों के अनुसार सऊदी अरब को पीछे छोड़ते हुए यूरोप के रिफाइंड ईंधन का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता कौन बना बन गया है? रिफाइंड ईंधन का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता कौन बना है? तो ये कौन बना है? भारत बना है। सैंटियागो पेना हाल ही में किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? सैंटियागो पेना हाल ही में किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? थर्टी नाइन, तो पराग्वे के नए राष्ट्रपति बने हैं। किसके? पराग्वे के नए राष्ट्रपति बने हैं। फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में आलिया भट्ट को उनकी किस फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो उनकी कौन सी फिल्म है? गंगूबाई काठियावाड़ी, याद रखिएगा गंगूबाई काठियावाड़ी। हाल ही में कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो ये किसको नियुक्त किया गया? श्रीकांत यम भाड़ीवाड़ को। याद रखिएगा, श्रीकांत एम भांडीवाड़ को नियुक्त किया गया है। 41। स्टार स्पोर्ट्स ने हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर को अपने नवीनतम बिलीव एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है? 42। तो किसको? ऋषभ पंत को। याद रखिएगा, ऋषभ पंत को। 42 का क्या होगा? ऋषभ पंत। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लोगों को बढ़ती कीमतों से राहत दिलाने के लिए महंगाई राहत कैंप का उद्घाटन किया है? किस राज्य के मतलब मुख्यमंत्री ने महंगाई राहत कैंप का उद्घाटन किया है? तो ये राजस्थान, याद रखिएगा राजस्थान। 44 केल्विन केल्विन किप्टम ने हाल ही में सबसे तेज गति से इंजन मैराथन जीतने वाली वाले इतिहास के दूसरे धावक बन गए हैं। वह किस देश से संबंधित हैं? केल्विन किप्टम। 44 तो केन्या से संबंधित है, याद रखिए केन्या। गंगा पुष्करालु उत्सव हाल ही में किस राज्य में आयोजित किया गया? गंगा पुष्करालु उत्सव। 45 तो ये उत्तराखंड, किसके? उत्तराखंड। गंगा पुष्करालु उत्सव इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। गंगा पुष्करालु उत्सव। भारत का पहला केबल स्टेड रेल पुल अंजी अखड़ पुल, याद रखिएगा अंजी खंड, अंजी खंड पुल किस राज्य में स्थापित किया गया है? अंजी खंड पुल तो जम्मू कश्मीर में, याद रखिएगा जम्मू कश्मीर में। 1 मई 2023 को अपना तिरसठवां स्थापना दिवस निम्नलिखित में से किस राज्य ने मनाया? अपना तिरसठवां स्थापना दिवस तो गुजरात और महाराष्ट्र। कब? 1 मई को, याद रखिएगा 1 मई को तिरसठवां स्थापना दिवस गुजरात और महाराष्ट्र ने मनाया। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के सहयोग से 1 मई 2023 को सामाजिक क्षेत्र में सर्वोच्च कार्यप्रणालियाँ एक सार संग्रह 2023 को किस संस्था ने जारी किया है? तो किस संस्था ने जारी किया है? नीति आयोग ने, याद रखिएगा नीति आयोग ने जारी किया है। मालदीव राष्ट्रीय रक्षा बल एमएनडीएफ के लिए हाल ही में एक एकता हार्बर का निर्माण किस देश ने शुरू किया है? बताइए, एकता हार्बर का निर्माण किस देश ने शुरू किया है? 49 तो ये भारत ने शुरू किया है, याद रखिएगा भारत ने शुरू किया है।
जम्मू कश्मीर के बाद भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने किस राज्य में लिथियम के एक और भंडार की खोज की है? पहले जम्मू कश्मीर में खोजा था, इसके बाद राज मतलब कहाँ पे और खोजा गया, तो ये राजस्थान में, याद रखिएगा राजस्थान में। तो ये आपका आंसर की है। अब हम कौन सा छब्बीस मार्च से पच्चीस अप्रैल, बस यहीं तक पढ़िए, ज़्यादा मत पढ़िए, नहीं तो जितना पढ़ेंगे उतना कंफ्यूज होगा। यहीं तक मैं आपको पढ़ाऊँगा ही, ठीक है, क्योंकि एक साल तक बहुत मतलब मार्च से लग इतना आप कंप्लीट कर लेंगे, कई बार रिवीजन कर लेंगे, इतना ही 95% क्या हंड्रेड परसेंट इसी में से फंस जाएगा आपका। तो ये ये पढ़ लीजिए और घटनासार पढ़ लीजिए, आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। करंट कहीं बाहर से आना ही नहीं है, अगर इसको कर लिए और घटनासार कर लिए। तो चलते हैं, इसको पचास क्वेश्चन कर लेते हैं। प्लीज़ इससे पहले जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे। हम कहाँ कहाँ से आपके लिए ये सब नोट्स ढूंढ के लाते हैं, आपको करवाते हैं, सोचते हैं आपका एक से दो नंबर मेरी वजह से बढ़ जाए, सही है, ठीक है। तो मैं पूरा गारंटी देता हूँ, जितना मैं पढ़ा दिया हूँ आपका घटना सार से अगर मैं पूरा पढ़ा देता हूँ और मैं उसको पूरा कंप्लीट करूँगा ही, और आपका इससे इससे ज़्यादा आपका आने वाला नहीं है कुछ, ठीक है। यहीं से आपका आएगा, आप पेपर देके आइएगा, हर एक क्वेश्चन यहीं से आपका करंट का मिल जाएगा। तो चलते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन। किस राज्य सरकार ने खेल संस्कृति को पुनर्जीवित करने के लिए एक पंचायत एक खेल मैदान परियोजना शुरू की है? तो बताइए, एक पंचायत एक खेल मैदान परियोजना किसने शुरू की है? तो याद रखिएगा ये केरला ने शुरू की है। किसने? केरल ने शुरू की है। हाल ही में इसरो ने किस देश के दो उपग्रहों को अंतरिक्ष में भेजने के लिए P S L V C fifty five telescope two mission launch किया है? तो बताइए किसको? अभी हम दो दिन तीन दिन पहले ही पढ़ाए थे इसको, सिंगापुर, याद रखिए सिंगापुर। मिगुएल डियाज कैनाल वो कैनल को दूसरे कार्यकाल के लिए किस देश के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? तो मिगुएल डियाज कैनल को दूसरे कार्यकाल के लिए किस देश के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया? तो ये क्यूबा के, याद रखिएगा क्यूबा। जितने भी नए राष्ट्रपति बने हैं उन सबको या प्रधानमंत्री बने, सब याद रखिएगा, क्वेश्चन आ जाता है। शैली सिंह ने बंगलोर में आयोजित इंडियन ग्रांड प्री फोर में महिलाओं की लंबी कूद जीत कर किस प्रतियोगिता के लिए क्वालिफाई किया है?
तो एशियाई, याद रखिएगा एशियाई के लिए। अरुणाचल प्रदेश किस राज्य के साथ 20 अप्रैल 2023 को अंतर्राज्य सीमा विवाद के निपटारे के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो अरुणाचल प्रदेश के पड़ोसी देश राज्य जो होंगे उसी के साथ समझौता किया होगा। तो इसके कौन है आपको? ये असम के साथ, याद रखिएगा असम के साथ। भारतीय प्रशासनिक सेवा राज्य प्रशासनिक सेवा सहित सभी सिविल सेवाओं की उत्कृष्टता के लिए प्रतिवर्ष सिविल राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस मनाया दिवस कब मनाया जाता है? तो बताइए राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है? 21 अप्रैल को, याद रखिए 21 अप्रैल को। Asian infrastructure investment bank AIIB कहाँ पर पहला विदेशी कार्यालय खोलेगा? बताइए कहाँ पर पहला विदेशी कार्यालय खोलेगा? तो अबू धाबी में, ठीक है, अबू धाबी में खोलेगा। प्रतिष्ठित संतो कबा मानवतावादी पुरस्कार हाल ही में किसे प्रदान किया गया है? संतो कबा मानवतावादी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो सोनम वांगचुक को, याद रखिएगा सोनम वांगचुक को। वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, या जिस पे इम्पोर्टेंट लगा दूं बहुत इम्पोर्टेंट है। संयुक्त राष्ट्र के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी हो गई है? मतलब अभी जो संयुक्त राष्ट्र, अभी हमारा तो डाटा आया नहीं है, अभी जो संयुक्त राष्ट्र का आंकड़ा आया है उसके हिसाब से पूछ रहे हैं, तो कितनी हो गई है? एक सौ बयालीस दशमलव आठ छः करोड़, ठीक है, एक सौ बयालीस दशमलव आठ छः करोड़। राजस्थान में श्री अन्न महोत्सव कहाँ हाल ही में कहाँ आयोजित किए गए? राजस्थान में श्री अन्न महोत्सव हाल ही में कहाँ आयोजित किए गए? तो जोधपुर में। कहाँ पे? जोधपुर में आयोजित किए गए। 2023 का मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार के लिए किन्हें चुना गया है? तो Malcolm very most important question है, याद रखिएगा। मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार किन्हें चुना गया है, के लिए किन्हें चुना गया है बताइए? अलेबंद का। तो ये उत्साह पटनायक, याद रखिए उत्साह पटनायक को। विजडन क्रिकेटर अल्मानेक के अनुसार भारत के किस खिलाड़ी को T twenty cricketer of the year चुना गया है? T twenty cricketer of the year, तो ये सूर्य कुमार यादव हैं, ठीक है, लेकिन वर्ल्ड कप में सूर्य छिपा ही रहा। हाल में भीम डिजिटल लाइब्रेरी का लोकार्पण किस राज्य में किया गया है? तो भीम डिजिटल लाइब्रेरी का लोकार्पण किस राज्य में किया गया है?
तो हरियाणा में किया गया है। याद रखिएगा, हरियाणा में किया गया है। जी सेवन सात का समूह ऊर्जा और पर्यावरण मंत्रियों की बैठक हाल ही में कहाँ आयोजित की गई है? बताइए, फोर्टीन का कहाँ आयोजित की गई है? तो ये जापान में आयोजित की गई है। कहाँ पर? जापान में आयोजित की गई है। डेमोक्रेटिक रिफॉर्म एसोसिएशन एडीआर और इलेक्शन वॉच की रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे धनी मुख्यमंत्री कौन है? तो भारत का सबसे धनी मुख्यमंत्री किसको बताया गया है? तो ये आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी। याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी सबसे धनी हैं। हाल ही में उत्तर पूर्वी भारत के पहले एम्स का उद्घाटन कहाँ किया गया है? उत्तर पूर्वी भारत के पहले एम्स का, ठीक है, तो ये कहाँ पर किया गया है? तो गुवाहाटी में। याद रखिएगा, गुवाहाटी में। बहुत लेट हुआ है, क्या वहाँ पर आदमी नहीं रहते थे क्या? सत्रह देखिए, तेरह अप्रैल को अमन सहरावत ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में स्वर्ण पदक किस देश के खिलाड़ी को हराकर जीता? बताइए। अमन सहरावत ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में स्वर्ण पदक किस देश के खिलाड़ी को हराकर जीता? तो ये किस देश के खिलाड़ी को? किर्गिस्तान। याद रखिएगा, किर्गिस्तान। तो किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक, याद रखिएगा, किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक। तेरहवें मैनेजिंग इंडिया अवार्ड समारोह में business leader of the decade award किसे प्रदान किया गया है? Business leader of the decade award eighteen, तो कुमार मंगलम बिरला को, ठीक है, याद रखिएगा, कुमार मंगलम बिरला को प्रदान किया गया है। 11 अप्रैल 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि दर का अनुमान 6.1% से घटाकर कितना कर दिया है? नाइनटीन तो बी पाँच दशमलव नौ परसेंट। हाल ही में आईपीएल में सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? मतलब आईपीएल में सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले भारतीय कौन बने हैं? तो हर्षल पटेल बने हैं। कौन? हर्षल पटेल। हाल ही में चुनाव आयोग ने किस पार्टी को पहली बार राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्रदान किया है?
इक्कीस का। तो आम आदमी पार्टी, याद रखिएगा आम आदमी पार्टी को। केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने 10 अप्रैल 2023 को अरुणाचल प्रदेश के किस सीमावर्ती गांव में वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम, ठीक है, का शुभारंभ किया गया, किया है? तो vibrant Amit Shah important question है, याद रखिएगा, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। तो ये किबूतू, याद रखिएगा किबूतू। तीन से छः अप्रैल को वर्ल्ड वैक्सीन कांग्रेस कहाँ आयोजित की गई है? बताइए, वर्ल्ड वैक्सीन कांग्रेस कहाँ आयोजित की गई है? तो वाशिंगटन में, याद रखिएगा वाशिंगटन में। विश्व का पहला जटायु एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थापित किया गया है? वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अभी राम जी का मंदिर बन रहा है, जटायु थोड़ा सा प्रसिद्ध है, इस समय थोड़ा सा न्यूज में है, तो ये क्वेश्चन आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। विश्व का पहला जटायु एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र उत्तर प्रदेश के में कहाँ पर स्थापित किया गया है? Twenty four very most important है। तो महाराजगंज, याद रखिएगा महाराजगंज, जटायु महाराजगंज, ठीक है। भारत की राष्ट्रीय भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 8 अप्रैल 2023 को किस वायु सेना स्टेशन से सुखोई थर्टी, याद रखिएगा सुखोई थर्टी एम के आई लड़ाकू विमान से उड़ान भरी? द्रौपदी मुर्मू जी ने। बताइए कहाँ से उड़ान भरी? तो ये तेजपुर से, याद रखिएगा तेजपुर। ट्वेंटी सिक्स देखिए, हाल ही में आईपीएल में 5000 रन बनाने वाले भारत के पांचवें बल्लेबाज एवं विश्व के सातवें बल्लेबाज बन गए हैं, तो ये कौन बन गए हैं? तो ये महेंद्र सिंह धोनी बन गए हैं। आईपीएल में 5000 रन बनाने वाले भारत के पांचवें बल्लेबाज और विश्व के सातवें बल्लेबाज बन गए हैं महेंद्र सिंह धोनी, चेन्नई सुपर किंग। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने असम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में गज उत्सव 2023 का उद्घाटन किया। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, very very most important question है। गज उत्सव 2023 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो काजीरंगा नेशनल पार्क में। कौन उद्घाटन किया? द्रौपदी मुर्मू जी ने उद्घाटन किया। ठीक है, कब किया ये पूछा है, तो ये तो ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं, कब किया यही सब ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, लेकिन जान भी लीजिए कब किया। तो बताइए कब किया? तो सात अप्रैल को किया, याद रखिए सात अप्रैल को किया।
नेक्स्ट देखते हैं अट्ठाईस, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति को पोलैंड का सर्वोच्च सम्मान Order of the White Eagle प्रदान किया गया? किस देश के राष्ट्रपति को? पोलैंड पोलैंड का सर्वोच्च सम्मान, तो ये यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की, याद रखिएगा जेलेंस्की हैं, इन्हें ही प्रदान किया गया। ट्वेंटी एट यूक्रेन के राष्ट्रपति। नासा ने हाल ही में किस मिशन के लिए पहली महिला और अश्वेत पुरुष का चयन किया है? पहली महिला और अश्वेत पुरुष का चयन किया है नासा ने किस मिशन के लिए? तो चंद्रमा मिशन के लिए, याद रखिएगा चंद्रमा मिशन के लिए। हाल ही में किस देश के बड़े पैमाने पर निवेश परियोजनाओं को आकर्षित करने के लिए गोल्डन लाइसेंस पहल शुरू की है किस देश ने? तो ये बहरीन ने, याद रखिएगा बहरीन ने। किस राज्य सरकार ने शिक्षा और रोजगार में 10% आरक्षण प्रदान करने के लिए आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग श्रेणी को अधिसूचित किया है? थर्टी वन, तो ये कर्नाटक है। किस मंत्रालय द्वारा 1 अप्रैल 2023 को जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार मार्च 2023 में कुल जीएसटी संग्रह कितने रुपए रहा? थर्टी टू, तो कुल जीएसटी संग्रह कितने रुपए रहा? एक दशमलव साठ करोड़ रुपए, ठीक है, एक दशमलव साठ करोड़। थर्टी थ्री, हाल ही में कौन सा देश अमेरिकी राज्य में हिंदू फोबिया, हिंदू धर्म के प्रति पूर्वाग्रह की निंदा करने वाला एक प्रस्ताव पारित किया गया? तो हिंदू फोबिया की निंदा करने वाला, ठीक है, एक प्रस्ताव कहाँ पारित किया गया? अमेरिका का कौन सा राज्य है? जो हमारे यहाँ सब राज्य हैं, वैसे वहाँ भी सब राज्य हैं, तो कौन सा राज्य है? जॉर्जिया, याद रखिएगा जॉर्जिया। हाल ही में उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन नाटो का इकतीसवां सदस्य कौन देश बन गया है? नाटो का इकतीसवां, ये तो सबको पता होगा कौन? फिनलैंड बन गया है। कौन बन गया है? फिनलैंड बन गया है। अफ्रीका भारत का संयुक्त सैन्य अभ्यास प्रक्षेत्र प्रशिक्षण अभ्यास इफ इंडेक्स तेईस सोलह मार्च से उनतीस मार्च 2023 तक कहाँ आयोजित किया गया? If index तेईस, ठीक है, ये भारत का संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और अफ्रीका का, ये कहाँ आयोजित किया गया? तो ये कहाँ आयोजित किया गया? पुणे में, याद रखिएगा पुणे में आयोजित किया गया। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बन गए हैं?
तो कौन बन गए हैं? Shakib Al Hasan. T twenty अंतर्राष्ट्रीय में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज शाकिब अल हसन बन गए हैं। रेलवे ने विश्व की पहली सात दशमलव दो मीटर हवाई metre high rise Vande Bharat train का किस रूट पर ट्रायल शुरू किया? तो दिल्ली जयपुर रूट पर। हाल ही में associated members of commerce and industry of India ASSOCHAM के अध्यक्ष के रूप में किसे अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो अजय सिंह को, याद रखिएगा अजय सिंह को नियुक्त किया गया है। केंद्र सरकार ने पेंशन कोष नियामक एवं विकास प्राधिकरण के लोकपाल के लिए अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष से बढ़ाकर कितने वर्ष कर दी है? थर्टी नाइन का सत्तर वर्ष, याद रखिएगा सत्तर वर्ष। हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक का अध्यक्ष कौन बने हैं? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक का अध्यक्ष कौन बने हैं? डिल्मा रूसेफ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा डिल्मा रूसेफ। 20 से 22 मार्च 2023 को भारतीय नौसेना और इंग्लैंड की रॉयल नेवी के बीच कौन सा समुद्री अभ्यास अरब सागर के कोंकण तट पर आयोजित किया गया? तो ये कौन सा समय? समुद्री अभ्यास कोंकण 2023। ठीक है, तो ये कौन सा है? समुद्री अभ्यास कोंकण 2023 किस पर? कोंकण, अरब सागर के कोंकण तट पर आयोजित किया गया। कोंकण मतलब कहाँ गोवा हुआ है, ठीक है, उधर साइड। तो ये समुद्री अभ्यास कोंकण 2023। हाल ही में मतुआ मेला का आयोजन कहाँ किया गया है? मतुआ मेला का आयोजन तो कहाँ किया गया? झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल या छत्तीसगढ़? तो ये याद रखिएगा पश्चिम बंगाल में किया गया है। हाल ही में ग्रीनफील्ड डाटा सेंटर और इंटरप्राइज कंप्यूटिंग एवं साइबर सिक्योरिटी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की स्थापना के लिए आधारशिला कहाँ रखी है? फोर्टी थ्री, तो ये भुवनेश्वर में, याद रखिएगा भुवनेश्वर में। प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, सबकी रैंक हम जितने लोग कमेंट पचास लोग करेंगे हम पचास लोग की पूरा कमेंट दिखा देंगे कितना लोग, ठीक है। तो ये मत सोचिए कि ज़्यादा लोग हो जाएंगे कमेंट तो नहीं दिखाएंगे, हम सबका कमेंट दिखा देंगे, सबका रैंक भी दिखा देंगे, ठीक है। नृत्य के लिए नृत्य कला निधि पुरस्कार 2023 किन्हें प्रदान किया गया है? नृत्य कला निधि पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? वसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचारी, याद रखिएगा वसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचारी को प्रदान किया गया है।
हाल ही में छत्रपति शिवाजी महाराज इलस्ट्रेटेड पुस्तक किसने लिखी? छत्रपति शिवाजी महाराज इलस्ट्रेटेड पुस्तक किन्होंने लिखी? फोर्टी फाइव श्रीमंत कांको कोकटे, श्रीमंत कोकटे ने लिखी। केंद्र सरकार ने 24 मार्च 2023 को केंद्रीय कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ता डीए में कितने परसेंट की बढ़ोतरी की है? 46 तो चार परसेंट की बढ़ोतरी की है। कितना? चार परसेंट की बढ़ोतरी की है। इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार भारतीय विमानन सुरक्षा निरीक्षण तंत्र को विश्व में कौन सा स्थान प्रदान किया गया है? 47 तो अड़तीसवां स्थान प्राप्त किया। कितना? फोर्टी एटवां स्थान प्राप्त कर किया गया है। अड़तालीस का देखते हैं। हाल ही में वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने विश्व के सबसे आपराधिक देशों की रैंकिंग जारी की, भारत किस स्थान पर है? ठीक है, सबसे आपराधिक देश की श्रेणी जारी किया, भारत इसमें कौन से स्थान पर है? तो कौन से स्थान पर है? अड़तालीस, अठहत्तर, बयासी या सतहत्तर? तो याद रखिएगा सतहत्तर स्थान पे है, भारत सेवेंटी सेवन स्थान पर है। मिस इंडिया 2023 कौन बनी है? मिस इंडिया 2023 नंदिनी गुप्ता। याद रखिएगा नंदिनी गुप्ता मिस इंडिया 2023 बनी है। स्पेन के कार्लोस अल्कराज ने किसे हराकर बार्सिलोना ओपन चैंपियनशिप जीती है? ठीक है, तो बार्सिलोना ओपन चैंपियनशिप किन्होंने जीता है? स्पेन के कार्लोस अल्कराज ने किसे हराकर बार्स ओपन बार्सिलोना ओपन चैंपियनशिप जीता? तो बताइए किसे हराकर? तो स्टेफानोस सित्सिपास, याद रखिएगा स्टेफानोस सित्सिपास को हराकर। मेन चीज़ इसमें यह याद रखिएगा बार्सिलोना ओपन चैंपियनशिप किसने जीता है तो ये पूछेगा, तो कौन? कार्लोस अल्कराज ने। और ये भी पूछ सकता है कार्लोस अल्कराज कहाँ के हैं? स्पेन के हैं। ठीक है, तो इतना आपको याद रखना है। तो पचास क्वेश्चन आपका ये हो गया, आपका यहाँ पर आंसर माला दिया है। वैसे आप आज आपको पीडीएफ जाके वहाँ पर Telegram का नीचे लिंक दिया गया है, वहाँ से इस पूरी पीडीएफ को इतना हमने पढ़ा दिया है। ठीक है, इतना ही आप पढ़ के जाइए, थोड़ा सा एक दो बार इस वीडियो को, जितना हमने वीडियो चार वीडियो डाला है, इस चार वीडियो को टू की स्पीड में ही चाहे देख लीजिए करिए, इसको देख लिया करिएगा। ठीक है, ताकि आपको थोड़ा सा ओवरव्यू रहे, ठीक है। या इस पीडीएफ को ही कई बार पढ़ लिया, हम ऐसे ही दे देंगे जैसे ये लिखा गया है ना, मतलब ऐसे जो लगा है ना ऐसे ही दे देंगे, ठीक है, ताकि आपको बार-बार यहाँ आपको आके देखना ना पड़े, ठीक है। तो मैं आपके उसी के लिए दे रहा हूँ ताकि प्रॉब्लम ना हो आपको। तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। आपका सब्सक्राइब लाइक हमारे लिए मोटिवेशन का कार्य करता है और आप सब शेयर करते हैं, उसके लिए आपको thank you, तहे दिल से धन्यवाद। तो नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।